Train 20, high speed train, bullet train, maglev train, कितना हाईफाई लगता है ना ये सब टेक्नोलॉजी। पर अगर आप ज़मीनी हकीकत देखो तो आपको पता चलेगा कि अभी हमारी भारतीय रेलवेज़ इन सब हाईफाई टेक्नोलॉजी से बहुत दूर है। उदाहरण के तौर पे आप Mumbai Ahemdabad project को ही ले लो। Mumbai Ahemdabad के बीच Bullet train 2023 तक चलने वाली है। चलने वाली है नहीं, चलने वाली थी, क्योंकि हाल ही में कुछ नई रिपोर्ट्स का कहना है कि Mumbai Ahmedabad bullet train project का काम 2028 तक जाके पूरा होगा। जी हाँ, 2028 तक। पर रेलवे का ये भी कहना है कि गुजरात साइड में Bullet train project का काम है वो 2024 तक पूरा हो जाएगा। प्रोजेक्ट में इतना डिले इसलिए हो रहा है क्योंकि जापान साइड से इतना इंटरेस्ट नहीं दिखाया जा रहा है इस प्रोजेक्ट में, जिससे कि इस काम को तेज़ी से पूरा किया जा सके। इसका भी आप एक उदाहरण ले लो, जो मुंबई साइड में जो 21 किलोमीटर का जो अंडरग्राउंड सेक्शन बनाया जाना है, अंडरग्राउंड जो टनल बनाया जाना है, जिसमें 7 किलोमीटर का अंडर वाटर टनल भी शामिल है, जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है इस पूरे कॉरिडोर का। तो इसके लिए जब बनाने के लिए जो टेंडर फ्लोट किए गए, तब उसमें किसी भी जापानीज़ कंपनी ने पार्टिसिपेट यानी हिस्सा लिया ही नहीं, यानी उनकी तरफ से कोई इंटरेस्ट दिखाया ही नहीं गया। और अब माना जा रहा है कि अब इस सेक्शन को कोई भारतीय कंपनी ही पूरा करेगी। 2014 में एल्स्टॉम के एक सीनियर मैन्युफैक्चरर ने कहा था कि भारतीय रेलवे अभी 5-10 साल पीछे है High speed train से। इससे अच्छा है कि भारतीय रेलवे अपने मौजूदा सिस्टम को यानी मौजूदा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको अपग्रेड करे, जो केपेबल हो 110 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर ट्रेन्स को चलाने के लिए। मैं इसमें कुछ ऐड करना चाहता हूँ। हाई स्पीड ट्रेन्स का तो मुझे पता नहीं, पर मुझे इतना ज़रूर पता है कि भारतीय रेलवे अभी 5-10 साल पीछे है ट्रेन्स को 110 से 120 के एम पी एच के एवरेज स्पीड पर चलाने के लिए। एवरेज स्पीड, टॉप स्पीड नहीं कहा मैंने। अगर टॉप स्पीड की बात करें तो टॉप स्पीड होनी चाहिए 160 के एम पी एच से लेके 200 के एम पी एच के बीच में, पर अभी हमारे भारतीय रेलवे इन सब चीज़ से बहुत दूर है। जब भी मैं ट्रेन 20 के ऊपर कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो आप में से बहुत लोग बोलते हो कि पहले ट्रेन 18 को सक्सेसफुल होने दो, यानी अभी सिर्फ दो ही ट्रेन 18 चल रहे हैं और ट्रेन 18 को आने दो, उसके बाद आप ट्रेन 20 के बारे में बात करना। तो ये बात सिर्फ क्या ट्रेन 20 पे लागू होती है? क्योंकि अभी तक भारतीय railway Mumbai Ahmedabad bullet train project के शुरुआती दौर में अभी बहुत कम काम हुआ है, अभी बहुत कम, अभी बहुत काम करना बाकी है। पर भारतीय रेलवे ने ऑलरेडी बहुत सारे Bullet train corridors का प्लानिंग ऑलरेडी करके रखा हुआ है। अभी मैं आपको वो गिनवाने वाला हूँ। पहला अपना हो गया ये मुंबई अहमदाबाद, फिर दूसरा है दिल्ली नोएडा आगरा वाराणसी, फिर दिल्ली जयपुर उदयपुर अहमदाबाद, फिर मुंबई नासिक नागपुर, अगला है मुंबई पुणे हैदराबाद, फिर चेन्नई बेंगलुरु मैसूरू, और फिर दिल्ली, चंडीगढ़, लुधियाना, जलंधर, अमृतसर। तो अभी ये जो पहले सात प्रोजेक्ट्स के नाम आए थे उन सब का बारे में मैं आपको बताया। और भी प्रोजेक्ट्स हैं लाइन में, लिस्ट बहुत लंबी है। अगर आज मैं आपको उनके बारे में बताऊंगा तो आज हम मैगलीव ट्रेन्स के बारे में बात कर ही नहीं पाएंगे।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त घंटी बजा देना ताकि प्लेटफॉर्म पे आने वाली नई ट्रेन मिस ना हो।
मेरा ये मानना है कि पहले हमें Mumbai Ahemdabad bullet train को चलने देना चाहिए, यानी उसे आप पहले शुरू कीजिए, आप उसका सक्सेस देखिए अगर वो सक्सेसफुल होती है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता है कि Bullet train भारत में सक्सेसफुल होगी या नहीं। पहले के कुछ दिनों में आपको प्रॉफिट ज़रूर होगा, पर आगे क्या होगा ये कोई नहीं जानता। और इन सब बातों के बीच में भेल भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने बहुत आगे निकल कर सोचा है कि ट्रेन्स को पटरियों पर तो कोई भी चला सकता है, हम ट्रेन्स को हवा में उड़ाएंगे। तो उन्होंने सोचा है कि Bullet train और ट्रेन ट्वेंटी तो आप बना लेना, हम मैगलीव ट्रेन बनाएंगे। जी हाँ, भेल ने Swiss Rapid Ag, ये वो विदेशी कंपनी है जिसने मैगलीव की टेक्नोलॉजी को कैपिटलाइज कर लिया है, यानी इस कंपनी को मैगलीव के टेक्नोलॉजी में महारत हासिल हुई है। तो इसी कंपनी के साथ भेल ने एक MoU साइन किया है, जिसके मुताबिक ये कंपनी भेल को मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के तहत भारत में ही मैगलीव की टेक्नोलॉजी को डेवलप करने में मदद करेगी। Maglev Train के बारे में तो आप सबको पता ही होगा। आंध्र प्रदेश सरकार ने ऑलरेडी विजयवाड़ा, विशाखापट्टनम और अमरावती मेट्रो सिस्टम में इसी Maglev Train का एक लाइट वर्जन इस्तेमाल करने का प्लानिंग पहले से तैयार कर रखा है। तो क्या है Maglev Train? मैगलीव यानी मैग्नेटिक लेविटेशन। इसका मतलब यह है कि मैग्नेटिक फील्ड के मदद से किसी भी ऑब्जेक्ट को हवा में उठाकर मूव करना। अगर मैं ट्रेन को इसमें जोड़ दूं तो मैग्नेटिक फील्ड के मदद से ट्रेन को हवा में उठाकर चलाना। इसके बारे में विस्तार में हम जब इसके ऊपर कोई काम शुरू होगा तब बात करेंगे। अभी मैं आपको इसके फ़ायदे बता देता हूँ। तो यहाँ पे हवा में होने की वजह से फ्रिक्शन का कोई कॉन्सेप्ट उठता ही नहीं, यानी ये फ्रिक्शन फ्री सिस्टम है, जिससे कि बहुत ज़्यादा एनर्जी सेव होती है। और इसकी जो टॉप स्पीड है वो है 800 kmph, पर इसकी जो रिस्ट्रिक्टेड टॉप स्पीड है वो है 600 kmph। सेफ्टी कारण की वजह से इसको 600 kmph के स्पीड पर चलाया जाता है। अगर आप Bullet train से इसकी कंपेयर तुलना करें तो आपको पता चलेगा कि इसकी जो स्पीड है वो Bullet train से डबल है, यानी दुगना है Bullet train से अगर आप कंपेयर करो तो। और इसका जो खर्च है, इसको जो बनाने में खर्च लगता है वो भी Bullet train से डबल है। तो यहीं पे आके मामला फंस जाता है। जापान, चाइना और साउथ कोरिया, सिर्फ इन तीन देशों में मैगलीव ट्रेन्स का इस्तेमाल किया जाता है। अमेरिका और जापान जैसे देशों ने इस टेक्नोलॉजी को यानी इस ट्रेन को इस्तेमाल करके बाद में बंद कर दिया, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी बहुत महंगी है, यानी ये कॉस्टली है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करने को बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। और जापान भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम फेस कर रहा है इस मैगलीव ट्रेन्स को लेकर।
बात यहाँ पे ये है कि आप Maglev Train को Bullet train से अच्छा तो साबित कर सकते हो, पर इसका जो खर्च है वो Bullet train से दुगना है, यानी डबल है। तो अगर आपको इसका जो किराया सेट करना है, टिकट्स का जो कॉस्ट है वो सेट करना है, वो अगर आपको एयरलाइन से कॉम्पीट करना है तो आपको वो टिकट का प्राइस है वो बराबर या फिर कम रखना पड़ेगा। अगर अगर आपने टिकटों के जो दाम है वो एयरलाइन से कहीं ज़्यादा रख दिए तो एक समझदार आदमी मैगलीव में ट्रैवल करने से ज़्यादा अच्छा एयरलाइन में या फिर किसी और ट्रेन में ट्रैवल करना प्रेफर करेगा। तो यहाँ पे आप ये समझ सकते हो कि Maglev Train की जो टेक्नोलॉजी है वो सिर्फ उन्हीं देशों में सक्सेसफुल हो सकती है जो देश धनी हो, यानी फाइनेंशियली स्टेबल हो, या फिर उसने ये टेक्नोलॉजी खुद डेवलप की हो। पर यहाँ पे ये अच्छी बात है कि भेल सोच रहा है कि इस टेक्नोलॉजी को भारत में ही विकसित किया जाए, पर मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि भेल ने ट्रेन ट्वेंटी कोई हाई स्पीड ट्रेन से छोड़कर एकदम अलग ही दिशा में मैगलीव ट्रेन के बारे में कैसे सोच लिया। मैं ये नहीं कह रहा कि सोच गलत है, सोच बहुत अच्छी है, बेस्ट है, क्योंकि अगर भारत ने Maglev Train की टेक्नोलॉजी को डेवलप कर लिया तो कई मेट्रो प्रोजेक्ट्स में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है एज अ लाइट वर्जन। और आगे चल के अगर ये टेक्नोलॉजी ज़्यादा सक्सेसफुल हुई तो लंबी दूरी की ट्रेन में भी इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। पर मुझे नहीं लगता कि अभी इस पर कोई काम होगा, अभी ये अपने शुरुआती दौर में ही है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सोशल मीडिया पे इन सब चीज़ों को ज़्यादा शेयर किया जाता है, जिससे कि हमें लगता है इनकी जो इम्पोर्टेंस है वो बढ़ जाती है। हमें ऐसा लगता है कि आज Maglev Train की खबर आ गई है तो कल Maglev Train बनकर तैयार हो जाएगी।